हाय एवरीवन, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो ये मंगलवार के दिन का वीडियो है, शाम का टाइम है और मैं यहाँ पे प्रेस कर रही हूँ कपड़े। तो अभी ना इकट्ठे कपड़े प्रेस करना बड़ा मुश्किल हो गया है, तो अभी मैं सोच रही हूँ, और देखिए करते करते ही ना लाइट चली गई, तो फिर मैं कपड़े यहाँ पे जो थे वो मोड़ने लगी। और कपड़े भी बहुत ज़्यादा, कल के भी कपड़े मैंने नहीं मोड़े थे और आज अभी जो है ले आई हूँ ऊपर से, तो सारे कपड़ों को मोड़ के रख लूँगी जो है। तो प्रेस करने का क्या है ना कि अब मैं सोच रही हूँ ना कि डेली जब टाइम मिले एक या दो ऐसे करके कपड़े प्रेस कर लिया करूँ, क्योंकि ज़्यादा इकट्ठा कर लेती हूँ ना तो फिर जो है वो करने के लिए सोचना होता है कि टाइम लेके उसको बैठूँगी। और फिर लाइट की इतनी प्रॉब्लम हो रही है कि लाइट मतलब इतनी ज़्यादा कट रही है ना कि ऐसा नहीं है कंटिन्यू लाइट नहीं रहती है। और सुबह और शाम के टाइम मतलब रात के टाइम तो समय मिलता नहीं है, दिन में वही करना होता है टाइम निकाल के। तो ऐसे अगर डेली करती रहूँगी ना तो सही रहेगा। तो वहाँ पे कपड़े तो मैंने बस ऐस एक तन्मय का प्रेस किया था, तब से लाइट चली गई और यहाँ पे कपड़े सब मोड़ दिए मैंने, तो वही सब अलमारी में रख रही हूँ। तो अलमारी में डेली कपड़े निकालने रखने से भी ना बहुत मैसी हो जाते हैं, तो थोड़ा सा मैंने उसको सही भी कर दिया। तो वही टाइम रहता है ना, अभी गर्मी भी बहुत ज़्यादा उमस वाली गर्मी बिल्कुल स्टार्ट हो गई है। कुछ कपड़े यहाँ पे जो साड़ी वगैरह मैंने पहनी थी मंडे के दिन और एक दिन और पहना था, तो वो साड़ी मैं इसमें रख दे रही हूँ, क्योंकि डेली तो पहनती नहीं हूँ। तो ये वाली अलमारी में वही कपड़े रहते हैं जो डेली यूज नहीं होते हैं, तो इन सबको इसमें लगा दे रही हूँ। उसके बाद लाइट आ गई थी तो फिर वही मैं प्रेस करने लगी। तो वही एक पैंट और एक शर्ट इनका प्रेस करके रखूँगी अभी फ़िलहाल, क्योंकि टाइम ज़्यादा हो गया है। तो अब खाना बनाने की भी तैयारी करनी है, तो ये प्रेस करके रख दूँगी। और अगर रात को टाइम मिल जाएगा, मैं सोचा तो था मैंने कि टाइम मिलेगा तो एक आध और कर दूँगी जब भी बीच में टाइम मिलेगा तो, लेकिन फिर समय मिला नहीं तो मैंने और कपड़े किए नहीं। तो बस यहाँ पे देखिए कपड़े प्रेस कर लिए हैं, तो हाथ के हाथ इसको पहले रख देती हूँ। इस समय ना टीवी भी चल रही थी, तो देखते देखते ही ये सारे काम हो रहे थे, क्राइम पेट्रोल आ रहा था। उसके बाद दिया बत्ती मैंने की, सब्जी वगैरह कट किया और आ गई हूँ किचन में खाना बनाने। तो वही बना रही हूँ मैं आलू और परवल की सब्ज़ी। तो आज ना सब्ज़ी मैं कुकर में बना रही हूँ। मेरा मन कर दिया कि आज मैं कुकर का सब्ज़ी, मतलब मुझे ही मन कर रहा था कि मैं आज कुकर का सब्ज़ी जो है खाऊंगी। और कुकर की सब्ज़ी ना जो ग्रेवी वाली बनती है मुझे अच्छी लगती है, लेकिन ये लोग जो है कढ़ाई का सब्ज़ी ही खाते हैं, तो मैं ज़्यादातर सब्ज़ी कढ़ाई में ही बनाती हूँ। सिर्फ कटहल, सूरन और इस टाइप का जैसे हुआ छोला वगैरह, ये सब कुकर में बना लेती हूँ, वरना सारी सब्जियाँ कढ़ाई में ही बनाती हूँ ज़्यादातर।
तो परवल को मैंने पहले ही फ्राई कर लिया है कढ़ाई में, क्योंकि कुकर में ऐसे ही डालने से फिर वो अच्छा नहीं बनता। तो उसको मैंने कढ़ाई में तेल में जो है फ्राई कर लिया है, तो उसको लास्ट में जब पानी डालूँगी तब डाल दूँगी। और यहाँ पे मसाले डाल दे रही हूँ। इधर जो है भिंडी वगैरह आई थी सुबह बनाने के लिए, तो इसको मैं धो दे रही हूँ। धो के छान के रख दूँगी तो फिर कट करने में सही रहेगा। और भिंडी की सब्ज़ी ऐसी होती है ना कि अगर तुरंत आप धो के बनाएं ना तो वो चिपचिपी सी होने लगती है, तो इसे पहले ही कट कर देना सही रहता है। और यहाँ पे पूजा के बर्तन मैं धो ले रही हूँ। तो ये काम ना मैं शाम को ही अक्सर कर लेती हूँ, जैसे रात को खाना बनाती रहती हूँ उसी में जब टाइम मिलता है ना तो ये पूजा वाले बर्तन मैं धो लेती हूँ, ताकि सुबह का थोड़ा सा टाइम मेरा बच जाए। नहाने के बाद बस मंदिर की थोड़ी सी सफाई करके तुरंत पूजा ही करना रहेगा। तो बर्तन धोने वाला काम करने से ये सब काम ना कुछ ऐसे होते हैं जो अगर हम रात को निपटा लेना तो सुबह थोड़ा सा राहत मिल जाता है और समय भी हमारा बच जाता है। आज थोड़े से बर्तन ज़्यादा हो भी गए थे, तो किसी किसी दिन बर्तन ज़्यादा निकलते हैं, किसी दिन जैसे हफ्ते में दो दिन पूरा बर्तन मैं साफ़ कर देती हूँ तो फिर जो है कम कम बर्तन निकलते हैं। तो यहाँ पे सारे बर्तन मैंने धो लिए हैं। और ना मैं जब दिया बत्ती कर रही थी तभी था कि आज मैं इसको धो दूँगी पहले ही। कभी-कभी ऐसा भी होता है टाइम नहीं मिलता है तो सुबह ही करती हूँ, ऐसा नहीं है कि कोई बिल्कुल नियम ही है, लेकिन सोचती हूँ कि इसे मतलब रात को ही कर दूँ तो ज़्यादा अच्छा रहता है। और ठंड में तो अक्सर रात को ही कर देती हूँ, क्योंकि सुबह ना बर्तन धोने में दिक्कत होती है, तो इस वजह से शाम के टाइम ही ठंड के मौसम में कर देती हूँ। तो यहाँ पे मैंने सारे बर्तन धो लिए हैं और सिंक में भी जो बर्तन पड़े हुए थे उनको भी धो लिया है। तो अब मैं जो है लगा रही हूँ यहाँ पे देखिए आटा। तो ये आटा ना सुबह ही मैंने नमकीन वाली पूड़ी बनाई थी तन्मय के लिए, तो रख दिया था दोपहर में पापा को नाश्ता बनाने के लिए। लेकिन पापा जो है मतलब दोपहर क्या तीन साढ़े तीन बजे जब चाय पीते हैं तो उनको कुछ खाने के लिए चाहिए होता है, तो मैंने रखा था, लेकिन फिर वो चले गए, यहीं रिलेशन में पास में ही चले गए थे, तो मैंने बनाया नहीं। और अभी आए हैं तो वो लोग बोले हैं कि पापा भी बोले हैं कि मैं भी खाना नहीं खाऊंगा और ये भी बोले हैं कि मैं भी खाऊंगा नहीं। तो मैंने सब्जी और चावल तो बना ही दी थी, रोटी बस बनानी थी। तो फिर मैंने ये जो आटा रखा था ना, अब मैं खाने वाले में बस मैं और तन्मय दो ही लोग हैं, तो बस यही पूड़ी ही छान दूँगी, फ्राई कर दे रही हूँ कि हम ही दो लोग बस खाएंगे। तो खाना थोड़ा सा बच भी जाएगा, सब्जी चावल तो बचेगा ही। तो मैंने पूछा भी नहीं था, ऐसे मैं पूछ लेती हूँ लेकिन आज मैंने नहीं पूछा। अच्छा थोड़ा सा नहीं लगता है ना कि मतलब कहीं से भी आओ तो तुरंत पूछो आप खाना खाएंगे कि नहीं खाएंगे, तो इस वजह से मैंने खा पूछा नहीं कि आप लोग खाना खाएंगे कि नहीं। तो यहाँ पे मैंने पूड़ियाँ तल ली हैं और तन्मय के लिए खाना निकाल दे रही हूँ।
तो चावल, सब्जी और ये नमकीन वाली पूड़ी। बनाना मुझे रोटी था, ये आटा वैसे आ, मतलब ख़राब ही हो जाता रखे रखे भी, तो मैंने इसको बना दिया, सही हो गया, मतलब यूज भी हो गया जो है। और इधर सब्जी चावल भी हो जाएगा, थोड़ा सा मैं रख दूँगी, बचेगा तो फ्रिज में रख दूँगी, तो वो कल सुबह काम दे देगा। तो यहाँ पे खाना पीना हो गया, मैंने भी खाना खा लिया था और अब बस किचन को साफ़ कर ले रही हूँ। सारा काम ख़त्म करने के बाद अभी मैं यहाँ पे देखिए भिंडी कट कर रही हूँ। तो ये भिंडी ना धो के जो मैंने रखा था तो अभी सूख भी गई है थोड़ी सी, तो कट करके मैं रख दूँगी ना तो सुबह बस बनाना रहेगा। तो इस तरह से ना मैं रात को ही सब्जियाँ वगैरह ज़्यादातर कट करके जो धोना रहता है धो के, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा काम जो रात को हो सकते हैं, रात को करके हम रख सकते हैं, वो काम मैं रात को कर देती हूँ, ताकि सुबह जो है ना थोड़ा सा भागम भाग जो है कम हो जाए। तो यहाँ पे जो बैगन आया था इसको भी धो ले रही हूँ। तो बैगन की सब्ज़ी तन्मय के लिए बनानी है, तो पूरे बैगन की नहीं बनानी है, एक बैगन में ही उसको हो जाएगा। तो एक बैगन की सब्ज़ी तो ये धुला रहेगा ना, तो सिर्फ सुबह जो है एक बैगन कट करूँगी और बनाऊँगी। यहाँ पे मैं चने भिगा दे रही हूँ, तो यही कल दोपहर के लिए नाश्ता जो है। और चने रहते हैं ना, मैं भिगा के रखी रहती हूँ, जब जिसका मन करता है कभी कुछ बना भी देती हूँ या फिर ऐसे भी स्प्राउट्स की तरह लोग खा लेते हैं। तो ये बीच बीच में मैं भिगा के रख देती हूँ। तो बस यहाँ पे रात का मेरा काम सारा ख़त्म हो चुका है। ये भिंडी मैं फ्रिज में रख दे रही हूँ और अभी ये सुबह का टाइम है, मतलब बुधवार का दिन है। तो फ्रिज में से मैंने जो सारा सामान दूध वगैरह सब कुछ निकाल के ब्रश वगैरह कर लिया है, मैंने योगा कर लिया है। और अभी मैं छत पे थोड़ा सा ऐसे ही देख रही थी, हल्की हल्की बारिश आजकल रात को जो है थोड़ी बहुत बारिश हो जाती है, दिन में तो नहीं हो रही है लेकिन रात को हो रही है। इधर तो फिर से बंद है बारिश, लेकिन उस दिन हुई थी। तो अभी मैं थोड़ा सा घूम के फिर चलती हूँ किचन में। तो आ गई हूँ मैं किचन में और एक तरफ मैंने चाय रख दी है और एक तरफ अभी मैं दाल रखूँगी। दाल रखने के बाद जो है फिर सब्जी तन्मय के लिए बनाऊँगी। तो इनका भी आजकल वही है, जल्दी जाना होता है, पौने आठ आठ तक निकल जाते हैं, तो इस वजह से खाना और ये दोनों वैसे भी मैं साथ ही बनाती थी, लेकिन अभी जो है थोड़ा सा और जल्दी जाना होता है, तो अभी और जल्दी करनी होती है। तो यहाँ पे मैं दाल रख दे रही हूँ और इधर चाय भी बन चुकी है। अदरक आजकल चाय में नहीं जा रही है क्योंकि ही अदरक इतना महंगा हो गया है ना कि बंद ही हो गया है एकदम आना ही।
तो इधर मैं अभी सब्ज़ी डाल दे रही हूँ तन्मय के लिए, तो वही तेल डाला है मैंने, थोड़ा सा ये पचफोरन और हींग और आलू बैगन, और इसमें मसाले सूखे डाल दूँगी। तो ये सब्ज़ी ना तन्मय को बहुत पसंद है और बनाना भी आसान है और जल्दी बन भी जाता है। तो होता है ना बच्चों को जो पसंद है वो चीज़ें अगर दे दी जाएँ तो अच्छा रहता है। तो हफ्ते में मैं दो दिन तीन दिन बैगन की और भिंडी की सब्ज़ी बनाती हूँ। तो भिंडी आजकल वो जैसे थोड़ा सा मन से नहीं खा रहा है, तो मैंने बैगन कल मंगाया वही तो रख दूँगी, वो जो है काम दे देगा अभी बीच में, फिर एक दिन मैं दूसरा कुछ दूँगी, अगले दिन फिर मैं यही बैगन वाली सब्ज़ी दे दूँगी। तो दो दिन तीन दिन का काम चल जाता है। इधर मैंने आटा भी लगा दिया है और इधर सब्ज़ी जो है बन के लगभग तैयारी है, थोड़ी देर में बन जाएगी। तो इधर कुछ सामान जो फैले हुए थे, बर्तन जो रात को मैंने धुल के रखे थे, उन सबको लगा दे रही हूँ। सुबह सुबह ना बिल्कुल जैसे टाइम नहीं मिलता है, जो कि मतलब मैं ना सुबह सुबह जो है किचन में आती हूँ तो बस गैस के पास ही, गैस ही मेरा तुरंत जल जाता है और उस पर जो मतलब रखना होता है, बनाना होता है, वही मैं तुरंत के तुरंत स्टार्ट कर देती हूँ। यहाँ पे मैंने पूड़ियाँ तल ली हैं और तन्मय का टिफ़िन भी लगा दे रही हूँ। चाय इनको चाहिए तो चाय मैंने रख दिया है गर्म होने के लिए। तो इनका है वही सुबह दो बार तीन बार हो जाता है कभी-कभी जो है। अभी तो आजकल जल्दी जाना होता है तो उतना वो नहीं रहता है। और अभी तन्मय जा चुका है तो इधर मैं भिंडी भी डाल दे रही हूँ। तो वही है ना, भिंडी वगैरह मैंने कट करके रखा था, तो सुबह बस बनाने का काम करना रहता है। एक लगातार हाथ चलते रहते हैं और गैस मेरा जो है जलता रहता है, बंद नहीं होता है। इधर मैंने पापा के लिए चाय रखी है, वो टहल के आ चुके हैं और बीच में मैंने जो है चावल भी रख दिया है। तो मेरा पूरा खाना बनके तैयार हुआ है। तो वही तन्मय गया है सात बजे, तो साढ़े सात तक मेरा लगभग पूरा खाना बन जाता है या पौने आठ बजे तक। तो बस वही चावल तो तुरंत ही हो जाएगा, सब्जी होने में ही जो टाइम लगता है वो लगता है। आटा मैंने लगा के रख ही दिया है, तो वो बस रोटी बनाना रहेगा। तो चाय चल रही हूँ, दे दे रही हूँ पापा को। और यहाँ पे ये देखिए भिंडी और आलू की सब्जी है, तो बन गई है, बस थोड़ा बहुत बाकी है। तो रोटी भी उसके बाद मैंने बना लिया था और ये जा चुके हैं। तो मैं अभी आई हूँ यहाँ पे मशीन में कपड़े लगा दे रही हूँ। तो उधर के कुछ काम अभी मैं मतलब साफ़ सफाई ये सब करूँगी, तब तक इधर कपड़े भी धुलते रहेंगे। तो फिर आऊँगी तो बस इसे खंगालना रहेगा। तो यहाँ पे अभी किचन में मैं बर्तन वगैरह सब खाली कर ले रही हूँ। दूध मैंने रात वाला रख दिया है उबलने के लिए, तो सब्ज़ी निकाल ले रही हूँ। और इसी कढ़ाई में ना मैं चावल फ्राई करूँगी, जो कल जो है रात को चावल ज़्यादा बन गया था तो उसको मैंने फ्रिज में रख दिया था। सब्ज़ी भी थोड़ी सी बची थी, उसको भी फ्रिज में रखा है। तो अभी चावल फ्राई करके ना मैं इसी का जो है नाश्ता कर लूँगी। इनको पता नहीं था, ये लोग तो थोड़ा सा बोलने लगते हैं कि अभी गर्मी बहुत ज़्यादा है तो रात की चीज़ें खाने लायक है नहीं, लेकिन अपना वही है ना, अपना मन नहीं मानता है। होता है कि फेंकी जाएंगी फालतू में, ये चीज़ें नुकसान होंगी जो है, इतनी महंगी इतना ख़रीद के आता है जो है, तो मतलब थोड़ा सा अच्छा नहीं लगता है। तो ऐसे ही हम हाउसवाइफ जो है अपना घर चलाती हैं जो है, चीज़ों को समेट के रखना, चीज़ों को बचा के रखना जो है, हर चीज़ को जुगाड़ से करना, ऐसे ही घर चलता है। तो यहाँ पे फ्रिज की बॉटल मैंने धो के रखा था तो उसको भी भर दिया है और अभी ये चावल फ्राई हो चुका है। तो मैंने कुछ ज़्यादा डाला नहीं, वही चने जो भिगाए थे वो डाल दिया है और प्याज, नमक, काली मिर्च, सिंपल सा ही है। तो चाय के साथ कॉफ़ी बनाऊंगी तो कॉफ़ी के साथ जो है इसको लूँगी। तो बस मैंने ले लिया है यहाँ पे और आज के वीडियो का एंड भी यहीं पे कर रही हूँ। अब इसके बाद जो है बस साफ़ सफाई पूरे घर की करूँगी। तो आज का ये ब्लॉग आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। आप सब भी खा लीजिए।